रूस और Ukraine के बीच जंग का आज आठवां दिन है। इस बीच Belarus ने दावा किया है कि Poland Border पर मौजूद गार्ड्स ने करीब 100 भारतीय छात्रों को पीटा और उन्हें वापस Ukraine भेज दिया। इस कारण इन छात्रों को Romania के एक कैंप में शरण लेनी पड़ी। न्यूज agency PTI के मुताबिक बुधवार 2 मार्च को संयुक्त राष्ट्र में Belarus के राजदूत Valentin Rybakov ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपने एक भाषण में दावा किया। उन्होंने कहा, 26 फरवरी को Poland के Border Guards ने करीब 100 भारतीय छात्रों के एक ग्रुप को पीटकर वापस Ukraine भेज दिया था। हालांकि बाद में उन्हें Romania के रिफ्यूजी कैंप में शरण मिली। वहीं संयुक्त राष्ट्र के यूक्रेनी राजदूत सर्गेई किस्लित्सिया ने कहा कि एक भारतीय नागरिक की मौत हुई है और एक चीनी नागरिक घायल हुआ है। ये सब उनके देश में रूसी आक्रमण के चलते हुआ है। उन्होंने कहा, Ukraine को इस बात का बेहद दुख है कि रूसी सेनाओं की गोलीबारी में एक भारतीय की मृत्यु हुई है। हम भारत और मृतक के परिजनों के प्रति गहरी संवेदनाएं प्रकट करते हैं। सोमवार 27 फरवरी को कई भारतीय छात्रों ने आरोप लगाया था कि उन्हें Poland और स्लोवाकिया में घुसने नहीं दिया जा रहा है और उनके पास कहीं और जाने का रास्ता नहीं है। भारतीय छात्रों का कहना था कि वे सैकड़ों किलोमीटर चलकर इस उम्मीद में इन देशों के बॉर्डर पर पहुंचे थे कि उन्हें शरण दी जाएगी, लेकिन अब Poland और स्लोवाकिया जैसे देशों ने हाथ खड़े कर दिए हैं। उन्होंने एंट्री देने से साफ इनकार कर दिया है। इन छात्रों ने अपनी स्थिति बयां करते हुए कई वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किए थे। उन्होंने इसमें गुहार लगाई थी कि भारतीय प्रशासन उनकी मदद करे। जानते हैं छात्रों ने क्या वजह बताई। इन छात्रों का कहना था कि उनके साथ इस तरह का सलूक इसलिए किया गया क्योंकि उन्हें इस संबंध में भारतीय दूतावास का कोई पत्र प्राप्त नहीं हुआ। Ukraine में पढ़ रहे एक भारतीय छात्र ने इंडियन एक्सप्रेस को बताया, मैं सैकड़ों लोगों के साथ बीते शुक्रवार की रात को बॉर्डर पर पहुंच गया था। हम 30 किलोमीटर से अधिक दूरी पैदल तय करके आए थे। हम यहाँ खुले आसमान में पिछले 48 घंटे से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन कोई मदद नहीं मिली है। यहाँ बैठने के लिए भी जगह नहीं है। जब कभी यूक्रेनियों की गाड़ी आती है तो भारतीयों को पीछे ढकेल दिया जाता है। इस समय हम एक शेल्टर होम में हैं जो कि बॉर्डर से 8 किलोमीटर दूर है। अभी तक भारतीय दूतावास की ओर से कोई जवाब नहीं आया है। एक अन्य एमबीबीएस के छात्र ने बताया, यहाँ भारतीयों की लाइनें ही लाइनें हैं, लेकिन Poland प्रशासन हमें बॉर्डर पार करने की इजाज़त नहीं दे रहा है। वे Ukraine के लोगों को जाने दे रहे हैं, लेकिन हमें नहीं। भारतीय दूतावास के लोग हमारे कॉल का जवाब नहीं दे रहे हैं। हम अब क्या करें। हालांकि Poland Border पर हुई इन घटनाओं के बाद भारत सरकार ने सक्रियता दिखाते हुए स्थिति को संभाला और अपने छात्रों को Romania, हंगरी और Poland के रास्ते वापस लाने के प्रयास तेज कर दिए। 2 मार्च को केंद्र सरकार की ओर से यह भी बताया गया कि Ukraine की राजधानी कीव में अब कोई भारतीय नागरिक नहीं बचा है, यहां से सभी को निकाल लिया गया है। भारतीय विदेश मंत्रालय के मुताबिक अन्य शहरों से भी तेजी से नागरिकों को निकालकर वापस लाया जा रहा है। बहरहाल इस जंग के बीच भारत सरकार ने कहा है कि Ukraine में रह रहे करीब 20,000 भारतीय नागरिकों में से 30% भारत आ चुके हैं और बाकी के 30% पड़ोसी देशों में हैं। केंद्र ने कहा है कि अब युद्ध क्षेत्र में फंसे 40% भारतीयों को निकालने का इंतजाम किया जा रहा है। आपके लिए खबर लिखी है हमारे साथी धीरज ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop। शुक्रिया।